Hey guys, welcome back my YouTube channel. Guys, एक भाई ने मुझे कमेंट किया था कि यार भाई मैं दो नए नेकबैंड में कंफ्यूज हूँ, आप मुझे बताइए कि कौन सा लेना चाहिए। उसमें एक ब्लूटूथ था boat rockerz 330 और दूसरा था Realme Buds 2 Neo, जो कि अभी रिसेंटली में काफ़ी ट्रेंड में चल रहा है। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम करेंगे इन दोनों में कंपैरिजन। आपको मैं बताऊंगा कि आपको कौन सा प्रोडक्ट लेना चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट आपके लिए बेस्ट होगा। पहले अपन फीचर्स जानेंगे, फीचर्स के बेस पे मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा प्रोडक्ट इसमें से लेना चाहिए। गाइस शाम को लाइव का प्रोग्राम वापस रखेंगे, लाइव आ जाना 8 से 9 बजे के समथिंग में लाइव आऊँगा, तो उस टाइम हम बात करेंगे कौन सा प्रोडक्ट हमको लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए। जो भी आपके डाउट्स वगैरह होंगे वो हम शाम को क्लियर करेंगे। बात करते हैं इस वीडियो की। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं दोनों प्रोडक्ट के ड्राइवर साइज की, कि ड्राइवर साइज हमको क्या मिल जाते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे boat rockerz 330 की। तो गाइस यहाँ पर आपको जो 10 mm के ड्राइवर साइज देखने मिल जाते हैं। और बात करें रियलमी की, तो रियलमी में आपको 11.2 mm के ड्राइवर्स देखने मिल जाते हैं। ड्राइवर साइज आपको काफ़ी दोनों में अच्छी देखने मिल जाती है। दोनों में आपको मैग्नेटिक कंट्रोल देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन जो Realme Buds Wireless 2 Neo है उसके अंदर आपको मैग्नेटिक कंट्रोल के साथ साथ में ऑन ऑफ सिस्टम भी देखने के लिए मिलता है। आपने देखा होगा जो भी रियलमी के जो भी ब्लूटूथ नेकबैंड है उसमें आपको ईयरबड्स के अंदर ही मैग्नेटिक कंट्रोल का सिस्टम देखने के लिए मिलता है, जो कि मुझे पर्सनली काफ़ी बढ़िया है। उसमें होता है क्या कि मान लो आपने बोट वाला भी लगा रखा है, आपने अपने फ़ोन से इसको कनेक्ट कर लिया, चिपका दिया, मैग्नेट चल रहा है, लेकिन आपको ये कभी भी ऐसा पता ही नहीं चलेगा कि आपने उसको ऑफ भी किया है, ऑन भी किया है, कुछ पता नहीं चलेगा, वो ऑन का ऑन ही रहेगा, आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। आपको बार बार उसको ऑफ करना पड़ेगा, बार बार उसको वापस से कनेक्ट करना पड़ेगा, ऐसे झमेले आपको करने पड़ेंगे। लेकिन रियलमी में आपको ऐसा नहीं करना पड़ेगा। रियलमी जैसे ही आप दोनों को अटैच कर दोगे आपका जो ब्लूटूथ है वो ऑफ हो जाएगा, जैसे करोगे आपका जो ब्लूटूथ है वो ऑन हो जाएगा। तो मान लो आपका ब्लूटूथ ऑफ है तो आपको बस सिर्फ और सिर्फ उसको डी अटैच करके अपने कान में डालना है, वो ऑटोमेटिक से अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट हो जाएगा। नहीं सुनना आपको, कान से निकालो, वापस से चिपका दो, ऑटोमेटिक से अपने फ़ोन से डिस्कनेक्ट हो जाएगा। बस ये फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा है कि बार बार उससे कनेक्ट करने की, डिस्कनेक्ट करने की जरूरत वहाँ पर नहीं पड़ती है। एक बार कनेक्ट कर लो स्टार्टिंग में जब आप लेते हो, उसके बाद में कभी भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी कि उसको वापस से आप कनेक्ट करो। काफ़ी अच्छा फीचर्स मुझे देखने के लिए मिल जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस, boat rockerz 330 में आपको सीवीसी नॉइस कैंसलेशन का सिस्टम देखने के लिए मिल जाता है। सीवीसी नॉइस कैंसलेशन टेक्नोलॉजी आपको मिल जाती है, जिसमें कि आपको नॉइस नहीं मिलेगा, काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी मिलेगी, कॉलिंग वगैरह आपको काफ़ी अच्छी वहां पर देखने के लिए मिलेगी। सेम आपको Realme Buds Wireless 2 के अंदर ENC का सपोर्ट मिल जाता है, एनवायरनमेंट नॉइस कैंसलेशन, जिससे कि आपको नॉइस वहां पर भी सुनाई नहीं आएगी। गाइस boat rockerz 330 में बात करें aptX technology के साथ साथ में आपको यहाँ पर Qualcomm पावर चिपसेट का भी यूज देखने के लिए मिल जाता है। Qualcomm पावर चिपसेट का मतलब ये है कि जो बैटरी कंजप्शन होगा वो आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगा, साथ में जो उससे जो जो चिपसेट है उससे आपको जो साउंड क्वालिटी है उस पर भी काफ़ी बढ़िया इफेक्ट पड़ता है, बेस वगैरह आपको काफ़ी बढ़िया आता है। ओवरऑल जो पैकेज है वो आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा। गाइस Realme Buds Wireless 2 में ये तो अभी कंफर्म है नहीं कि कौन सा चिपसेट यहाँ पर यूज़ किया गया है। मेरे हिसाब से Realme का R1 chipset इसमें यूज़ होगा। अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइएगा।
नेक्स्ट बात करते हैं realme buds wireless 2 में आपको गेमिंग मोड देखने के लिए मिल जाता है, जो कि 88 सुपर लो लेटेंसी के साथ में आता है। लेकिन गाइस boat rockerz 330 में आपको कोई भी गेमिंग मोड नहीं मिलता है। अब गेमिंग मोड आपको boat rockerz में नहीं मिलता है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसमें गेमिंग नहीं कर पाओगे। यहाँ पर आपको जो टेक्नोलॉजी मिल रही है उसके हिसाब से आप इसमें गेमिंग भी कर पाओगे, लेकिन अगर आपको बेटर गेमिंग चाहिए तो गाइस वो आपको रियलमी में मिलेगी, क्योंकि इसमें स्पेसिफिक आपको गेमिंग मोड देखने के लिए मिल जाता है जिसको यूज़ करके आप गेमिंग कर सकते हैं। इसमें आपको गेमिंग तो आप कर पाओगे, लेकिन गेमिंग मोड आपको नहीं मिलता है, जिससे कि जो लो लेटेंसी वाला सिस्टम होता है, जिससे कि एक्यूरेटली टाइम पर आपको वॉइस मिलती है, वो वाला सिस्टम आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। गेमिंग आप इसमें कर पाओगे और अच्छी खासी गेमिंग आप इसमें कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस, इसमें आपको दोनों में सेम ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट मिल जाता है, 10 मीटर की वायरलेस रेंज मिल जाती है, दोनों काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं प्रोटेक्शन की, तो प्रोटेक्शन में boat rockerz 330 में आपको जो प्रोटेक्शन मिलता है वो IPX5 का मिलता है वाटर रेजिस्टेंस। सेकंड आपको realme buds wireless 2 neo के अंदर IPX4 का वाटर रेजिस्टेंस देखने को मिल जाता है, जो कि दोनों में आपको प्रोटेक्शन काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। सेकंड बात करते हैं, अब आती है मेन बात बैटरी बैकअप की। तो वैसे boat rockerz 330 में आपको जो बैटरी बैकअप मिलता है वो 30 घंटे का मिलता है, फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, 10 मिनट चार्ज रखोगे 10 घंटे का आपको प्लेबैक मिल जाएगा, SAP चार्जिंग का सपोर्ट आपको मिल जाता है। सेकंड बात करें battery backup realme buds wireless 2 neo की, तो यहाँ पर आपको 17 घंटे का बैकअप मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा बैकअप मिल जाता है। 10 मिनट आप इसको चार्ज करोगे 120 मिनट का आपको प्लेबैक यहाँ पर मिलेगा। साथ में गाइस टाइप सी सपोर्टेड है और आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं इनकी प्राइस की, फिर मैं आपको बताता हूँ आपको कौन सा लेना है। प्राइस आपको boat rockerz 330 की मिलेगी 1048, जो कि आपको अमेजोन पे मिलेगा। ये प्रोडक्ट आपको फ्लिपकार्ट पर नहीं मिलेगा, अमेजोन से आपको खरीद खरीदना पड़ेगा आपको। और 1080 की प्राइस, 1048 के प्राइस में आपको मिल रहा है, लेकिन किसी किसी वेरिएंट पर, किसी किसी प्रोडक्ट पर आपको ट्रिपल नाइन की प्राइस वहां पर देखने के लिए मिल रही है। और बात करें realme Buds New की, तो गाइस realme Buds New पहले ट्रिपल नाइन का था, लेकिन अभी के टाइम में वन जीरो डबल नाइन यानी कि ग्यारह सौ रुपये का आपको मिल रहा है। लेकिन अगर आप पेमेंट करेंगे पेटीएम वॉलेट या यूपीआई से, तो गाइस आपको फ्लिपकार्ट की बजाय फ्लिपकार्ट पे हंड्रेड रुपये का कैशबैक वापस देखने के लिए मिल जाता है, यानी कि वो भी आपको ट्रिपल नाइन की प्राइस में ही देखने के लिए मिल जाएगा। दोनों दोनों की प्राइस अप्रोक्स आपको सेम ही देखने को मिलेगी, ज़्यादा से ज़्यादा पचास से सौ रुपये का डिफरेंस आपको मिलेगा। अब गाइस बात आती है कि कौन सा प्रोडक्ट हमको खरीदना चाहिए। गाइस दोनों प्रोडक्ट अपनी अपनी जगह काफ़ी बढ़िया है, ऐसा नहीं है कि ये प्रोडक्ट खराब है और ये प्रोडक्ट खराब है। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा बैटरी बैकअप चाहिए तो गाइस आप जा सकते हैं boat rockerz 330 की तरफ। अगर आपको गेमिंग मोड चाहिए तो गाइस आप जा सकते हैं रियलमी की तरफ, रियलमी में आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर आपको जो ऑन ऑफ सिस्टम मिलता है ना रियलमी के अंदर, वो काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद है, उसमें झमेला बिल्कुल भी नहीं है कि आपको इसको ऑन करो वापस से कनेक्ट करो वापस से डिस्कनेक्ट करो, बिल्कुल भी ऐसा दिक्कत आता ही नहीं है। काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर वो देखने के लिए मिल जाता है। दोनों में प्रोटेक्शन आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। बैटरी बैकअप में आपको थोड़ा डिफरेंस मिलता है, जो कि अच्छा खासा डिफरेंस आपको मिल जाता है। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा बैटरी बैकअप चाहिए तो गाइस आप थ्री थर्टी की तरफ जा सकते हैं। बैटरी बैकअप कम चलेगा लेकिन गेमिंग मोड चाहिए, ऑन ऑफ सिस्टम चाहिए तो गाइस आप रियलमी की तरफ जाइए। और दोनों ट्रस्टेबल है, आपको पता है दोनों में साउंड क्वालिटी कैसी है। रियलमी की भी काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी मिल जाती है, साथ में ही बोट की भी आपको काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी देखने मिल जाती है। अब डिसाइड आपको करना है कि आपको नीड किस चीज़ की है, उस हिसाब से आप दोनों प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। दोनों की लिंक आपको मैं नीचे दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप इसको बाय कर सकते हैं। दोनों प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे हैं। एक ब्लूटूथ नेकबैंड खरीदो या किसी भी चीज़ खरीदो, हमको नीड पता होनी चाहिए कि हमको नीड किस चीज़ की है। मुझे गेमिंग करना है तो गेमिंग वाला लेना है, मुझे बैटरी ज़्यादा चाहिए, गेमिंग से मतलब नहीं है तो मुझे बैटरी वाला लेना है। तो मैंने दोनों प्रोडक्ट आपको बता दिए हैं, काफ़ी बेस्ट प्रोडक्ट है दोनों। आपके नीड के हिसाब से आप इसमें दोनों में से चूज़ कर लो कि कौन सा मुझे लेना है कौन सा नहीं लेना है। मैंने आपको बता दिया है, जो 330 है वो आपको अमेजोन से मिलेगा, फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल नहीं है। और जो realme buds 2 neo है वो आप फ्लिपकार्ट से लीजिए, पेटीएम वॉलेट से पेमेंट कीजिए, आपको सौ रुपये का डिस्काउंट वहाँ पर देखने मिलेगा, सौ रुपये कैशबैक मिल जाएगा, डिस्काउंट ही हो गया वो तो आपके पास में वापस आ रहे हैं। तो गाइस ये थी एक छोटी सी वीडियो, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल की घंटी प्रेस करना ताकि ऐसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।